हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका ABCD sab kuch चैनल में। मेरा नाम है बशीर अहमद खान। दोस्तों लाया हूं आज कुछ नया वीडियो, जो नया geyser सिस्टम है जिसका नाम है Heat pump और water heater. दोस्तों इसमें जो है मतलब आप लोगों को क्या बताऊँ, बहुत सारा कनेक्शन होता है जो आप लोगों को वीडियो में पूरा बने रहना है, कुछ नया जानकारी मिलेगा जिसमें एसी का सिस्टम होता है और पाइपलाइन का बहुत सारा सिस्टम होता है। आप लोगों को जानकारी देना काफ़ी ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, और इसका प्राइजेस भी आप लोगों को बताऊंगा, ये कितना लीटर है, कैसे काम करता है, क्या-क्या सिस्टम है। तो वीडियो में पूरा बने रहिएगा आप लोग, और प्लीज़ चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और एक लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को, क्योंकि आप लोगों का लाइक बहुत ही मोटिवेट करता है। तो चलिए यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले मैं लाइन का सिस्टम आप लोगों को समझाता हूँ, फिर आगे दिखाता हूँ, ठीक है। ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर कैसे एसी भी है, देख लीजिए एसी है, एसी में भी इसमें कनेक्शन होता है और ये दोनों आपका काम करता है जब आपको गर्म पानी चाहिए, और इसे बोलते हैं Heat pump water heater. और जो ये जो है आप देख रहे हो यहाँ पर एक फ़िल्टर लगा है, एनआरबी लगा है, ओके। ये जो है आपका वाटर का इनलेट है, मतलब जो टैंक है आपका, वाटर टैंक का जो लाइन है ये देख लीजिए यूपीवीसी, आपका टैंक का लाइन से एक पॉइंट निकालना पड़ेगा और टी मार के एक बल्ब दे दीजिए ताकि कभी भी मेंटेनेंस खोलना पड़े तो हो जाएगा। उसके बाद आप कनेक्शन कर दीजिए। बाकी दोस्तों इसमें जो आप सीपीवीसी फिटिंग देख रहे हो, ये सीपीवीसी फिटिंग छोड़कर जो भी इसमें जो है फिल्टर, जैसे कि ये जो राउंड वाला आप देख रहे हो ये फिल्टर है, ओके। ये लाइन जो आया है ये सीपीवीसी हो यूपीवीसी, आपका ये लाइन आपका खुद का रहेगा। बाकी जो भी आपका बल्ब लगता है, आपका फिटिंग लगता है, ये आपका है। बाकी उसमें जो आप देख लीजिए एक एनआरबी लगा हुआ है ब्रास का, उसके बाद जो उस साइड लगा है वो फिल्टर है, वाटर फिल्टर। तो इस सब जो है आपका Heat pump के साथ आता है और इस सब ध्यान से कनेक्शन करना पड़ेगा। अब जो आते हैं हम, वो है आउटलेट हॉट वाटर, मतलब आउटलेट जो है, ओके, जिससे गर्म पानी आपका पूरा बाथरूम में जाएगा। यहाँ पर बहुत सारा फंक्शन है, बताने वाला हूँ और आप लोगों को समझाने वाला भी हूँ। तो आउटलेट में आप देख सकते हो किस सिस्टम से लाइन लिया। यहाँ पे देख लीजिए एक फिल्टर मशीन लगा हुआ है, उसके बाद एक यूनियन है और उसके बाद एक बल्ब है पीवीसी, ओके। उसके बाद ये जो आपका लाइन गया है, कनेक्शन कहाँ होएगा, जहाँ आपका लाइन बाथरूम में गर्म पानी में पूरा जाएगा, किचन वगैरह जहाँ पे भी जाएगा वहाँ पे ये कनेक्शन हो जाएगा। जैसे कि ये लाइन गया था तो यहाँ पर मैं टी मार के इसे कनेक्शन कर दिया। अब आप लोगों को दूसरा चीज़ दिखाते हैं, यहाँ पर आप देख लीजिए ड्रेन लाइन है, मतलब इसमें क्या करना है आपको, ये जो आपका नट जैसे एक दिख रहा है उसमें आप कभी भी खोल सकते हो और ये खोल के आपको क्या करना है, ड्रेन करना है। मतलब आप कभी मेंटेनेंस करना चाहे तो उसके लिए ये है, इस नट को आपको खोलना है और टैंक खाली करने के लिए ये ड्रेन लाइन दिया हुआ है। ये नट जो है आपका स्क्रू ड्राइवर से आप खोल के आप इसे निकाल सकते हो पानी और पूरा खाली हो जाएगा आपका टैंक, इसलिए ये दिया हुआ है। आप इसका लाइन किधर जाएगा ये आप देख लीजिए, जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए नीचे से ये लाइन गया है और इसमें एक टी लगा है, टी का भी मैं बताऊंगा इसी में क्यों कनेक्ट हुआ है और कहाँ ऊपर कनेक्ट हुआ है। ये जो आपका लाइन गया है ड्रेन लाइन है, मतलब सिंपल सी बात है, आपका ड्रेन में ही जाके कनेक्शन होएगा। मतलब जो आउटलेट बाथरूम का होता है गैस पाइप, उसमें कनेक्शन कर दीजिए या फिर रेन वाटर में आप छोड़ सकते हो, ठीक है, वहाँ पर आप छोड़ दीजिए, हो जाएगा।
और मेरा ये जो लाइन गया है वो मेरा गैस पाइप में मैं कनेक्शन कर दिया हूँ, पीवीसी लाइन जो होता है चार इंच का। अब देख लीजिए ये जो ड्रेन लाइन है, ड्रेन लाइन में मैं यहाँ टी मारा हूँ और ऊपर ये किस लिए एक साथ दिया हूँ। अगर ड्रेन है तो फिर और एक कनेक्शन इधर की हूँ। तो यहाँ पर देख लीजिए इसका नाम है सेफ्टी बल्ब। इससे आप फोटो में देख सकते हो यहाँ पर गाइड दिया हुआ है, मतलब ये जो आपका सेफ्टी बल्ब है, आप मतलब कितना टेम्परेचर सेट कर रहे हो ये ध्यान देना है। आप जितना भी टेम्परेचर सेट किए हो अगर उससे ज़्यादा कभी भी गर्म होता है तो ये जो सेफ्टी बल्ब है ऑटोमेटिकली यहाँ से उतना गर्म को निकाल देगा और आपका टैंक को सेफ्टी रखेगा, मतलब आपका टैंक ख़राब नहीं होने देगा। दोस्तों एक चीज़ जानकर रखिएगा, काम आप चाहे जैसे भी करो, काम तो आप कर देंगे, कुछ भी सामान आएगा, लेकिन अगर समझ नहीं पाए तो काम करने में उतना मज़ा नहीं आएगा, शायद आप गलत कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको समझाने के लिए ये वीडियो बनाया हूँ जो आप काफ़ी बेहतरीन समझो और इसका काम भी आप काफ़ी बेहतरीन तरीके से कर पाओ। तो ये जो लाइन है आपका सेम वैसे ही कनेक्शन हो गया जो यहाँ पर मैं दिखा दिया।
बाकी दोस्तों यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना है, जैसे कि आप जो टैंक देख रहे हो, ये टैंक जो है आपका पाउडर कोटिंग waterproofing है, मतलब आपका बारिश में भीगे या कुछ भी हो, टैंक जैसा का वैसा रहेगा, इसका थोबड़ा बिगड़ने वाला नहीं है, ये खूबसूरत खूबसूरत ही रहेगा। और इसमें कुछ गाइड है जो यहाँ पर नॉर्मली आप पढ़ सकते हो, जैसे कि टैंक जो है 300 लीटर का है आपका, ये टैंक का भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बता दिया। बाकी इन्फॉर्मेशन जो भी आप लोग पढ़ सकते हो, जैसे कि यहाँ केबल आप देख रहे हो, टेम्परेचर केबल, ओके, ये जो टेम्परेचर केबल है, नीचे आउटडोर केबल है।
ये सब जो है ये Plumbing का काम नहीं है, ये एसी वाले करते हैं क्योंकि एसी भी इसमें फिटिंग होता है, ठीक है। नीचे आप देख रहे हो गैस पाइप जो है एसी का दो आया है आउटडोर का, ब्रास वाला, ये वाला। और इसका जो कनेक्शन है ये एसी वाले करते हैं, मतलब इसमें जो एसी फिटिंग होते हैं उस वही करते हैं। अगर आप लोग चाहेंगे तो इसका मैं वर्किंग वीडियो बनाकर रखा हूँ, आप लोगों को दिखा सकता हूँ कैसे इस सब फिटिंग होता है, कैसे काम करता है, तो आप लोगों को नॉलेज ज़्यादा आएगा अगर आप लोग चाहेंगे कमेंट करके अगर बताएंगे तो, ठीक है। और इस सब जो है इसमें और भी एक चीज़ आप लोगों को बता देता हूँ, इसका टेम्परेचर सेटिंग जो है एक रिमोट आता है, उसे आपको जो है सेट करना है। और ये जो है आप नीचे घर पे ले जा सकते हो क्योंकि इसका एक केबल आता है, बड़ा आता है, तो आपको नीचे भी आप लेके जाके वहाँ रख सकते हो, ठीक है, घर पे कहीं पे भी। और एक चीज़ जो है इसका एक प्लग होता है, मतलब इलेक्ट्रिक पॉइंट तो आपको देना पड़ेगा गीज़र चालू होने के लिए, और इसे आपको प्लग में लगा देना है। और ये जो आपका स्विच है एनी टाइम ऑन रहेगा। बाकी इतना छोटा सा इन्फॉर्मेशन है, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करिएगा और चैनल में आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।